आज मैं तुम्हें सखा भाव में देख रहा हूँ। क्या तुम्हें मालूम नहीं तुम सबसे मेरे अनेक रिश्ते हैं। वास्तव में तो मेरा तुम्हारा रिश्ता सब रिश्तों की सीमा से पार का रिश्ता है। यह रिश्ता बहुत करीब का है, अति निकटता का है। यह आत्मीय संबंध है, पर हमने अपनापन खो दिया है, इसलिए जीवन में नीरसता है। एक छत के नीचे रहने वालों में आत्मीयता न हो तो किसी समझौते की तरह जीवन का निर्वाह तो हो जाएगा, लेकिन जीवन बुझा बुझा होगा, जगमगाता हुआ नहीं। जहाँ आत्मीयता है वहाँ से व्यक्ति कुछ चाहता नहीं, वहाँ सब कुछ बांट देना चाहता है, सब कुछ बलिदान कर देना चाहता है। अतः जीवन की जागृति के लिए, अपना स्वरूप जानने के लिए गुरु के साथ एक घरेलू वातावरण चाहिए जिसमें गहरी आत्मीयता पैदा हो सके। फिर गुरु की अग्नि से अपनी अग्नि उत्पन्न करनी है, अपने आप को प्रकाशित करना है। प्रेम, हर्ष और उमंग से भरपूर हमें अपने आप को पहुँच पहचानना है इसी प्रकाश में, और फिर अपने वास्तविक घर में लौट आना है जहाँ सच्ची शांति, सच्चा सुख और सच्चा प्रेम है। मित्रों, क्या आप जानते हैं संसार के स्वामी परमात्मा ने थोड़ी सी खुशियाँ, छोटे छोटे सुख, क्षणिक तृप्ति देने वाले स्वाद संसार में बिखेर दिए हैं और संपूर्ण सुख, संपूर्ण प्रसन्नता और खुशी, संपूर्ण आनंद स्वयं अपने पास रख लिया है। आनंद का अक्षय भंडार उसी के लिए रखा है जो छोटी छोटी खुशी और संसार की झूठी चमक को ठोकर मारकर उसके पास आने का प्रयास करता है। तुम्हारा शरीर रचते हुए उसने हाथ बनाकर कर्म करने की स्वतंत्रता दी, पग देकर स्वयं अपना रास्ता खोजने का अधिकार दिया, वाणी देकर बोलने की आज़ादी दी, परंतु सर्वतंत्र स्वतंत्र की जिम्मेदारी भरा दायित्व बड़ा भारी होता है। समस्त प्राणियों में बुद्धि की सौगात परमात्मा ने मनुष्य को ही दी है। अब निर्णय करने का अधिकार तो हमें पूरा पूरा मिल ही गया है ना, पर अच्छे बुरे कौन से मार्ग पर चलना है, यह फैसला तो हमें ही करना पड़ेगा। हाँ, राह पर चलते चलते चौराहा आता है जहाँ से अनेक रास्ते अलग अलग लक्ष्य के लिए निकलते हैं, पर उचित व सही रास्ते का निर्णय करेगी बुद्धि, क्योंकि गलत लक्ष्य के लिए गलत दिशा में बढ़ा हुआ एक एक कदम मंजिल से दूर कर जाएगा और सही दिशा में उठा कदम तुम्हें मंजिल के करीब कर देगा। निर्णय करने वाली बुद्धि ठीक रहे, इसके लिए संसार के स्वामी से प्रार्थना किया करो। तुम सुनो भी, चुनो भी। हाँ, तुमने मुझे सुना और मुझे चुना, अब अपनी संगति का चुनाव करो।
तब उनकी सुनना। अपने राही मित्रे का चुनाव करो, तब उनकी सुनो। ध्यान रहे, जो संगत भ्रम, संशय, निराशा और पतन की ओर तुम्हें खींचे, उस संगति के लिए तुम नहीं बने हो। तुम उसके लिए जन्मे हो जो आनंद, शांति, प्रेम, ज्ञान, विश्वास, श्रद्धा की ओर तुम्हें लेकर जाए। तुम्हारी संगत नरक को स्वर्ग बना सकती है और स्वर्ग को नरक। अब सोचना तुम्हारा काम है। गुरु तुम्हारा परम सखा है, वह तुम्हें तुमसे ही मिलाना चाहता है। वह उस खजाने की चाबी तुम्हें देना चाहता है जिसके मालिक आप स्वयं हो, पर अपनी अमीरी को भूल कर कंगाली में जी रहे हो। आओ परम ब्रह्म की पगडंडी पर साथ साथ चलें। धन्यवाद।